टॉपिक है PH और इसके अलावा Abgs के बारे में थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले तो हमारी ह्यूमन बॉडी की जो ब्लड की PH है वो 7.35 से 7.45 है और जो PH होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। इसको याद करने का बहुत अच्छा एक तरीका ये है कि आप इसको इस तरह याद करें कि PH जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है बाइकार्बोनेट के और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है कार्बन डाइऑक्साइड के। तो अगर का हमारी बॉडी के अंदर बाइकार्बोनेट बढ़ेगी तो PH बढ़ेगी और अगर सी ओ टू बढ़ेगी तो PH कम होगी। अब इसमें एक छोटा सा जो है वो ट्रिक है इसको याद करने का, और अक्सर लोग कंफ्यूज भी हो जाते हैं कि आप PH को कंसीडर पॉजिटिव में मत करें। PH को समझें कि ये सेवन माइनस सेवन है, और जब हम ये कहते हैं कि PH जो है वो आ, कम हुई है, उसका मतलब ये होता है कि वो माइनस सेवन से माइनस सिक्स की तरफ आ गई है, और इस तरह जो माइनस सिक्स है वो बड़ा है माइनस सेवन से। तो अगर आप इसको इस तरह याद करेंगे तो आपको कभी कंफ्यूजन नहीं होगी कि PH जो कम हो रही है लेकिन एसिडिटी क्यों बढ़ रही है। एसिडिटी बढ़ने की वजह ये है कि एक्चुअल वैल्यू जो PH की होती है वो माइनस सेवन में होती है, और जब एसिड बढ़ता है तो वो माइनस सिक्स, माइनस फाइव और माइनस फोर इस तरफ आती है। और अगर हम पीछे आते हैं मैथमेटिकली तो ज़ीरो के जो जितना करीब होता है वो फिगर उतना बड़ा होता है। Second thing, pH directly proportional to bicarbonate and inversely proportional to carbon dioxide. तो अगर बॉडी के अंदर बाइकार्बोनेट बढ़ गया है जो कि किडनीज़ की तरफ से बढ़ता है तो मेटाबॉलिक alkalosis हो सकती है, और अगर बाइकार्बोनेट कम हो गया तो PH डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो PH भी कम हो जाएगी, तो ये मेटाबॉलिक Acidosis की तरफ चला जाएगा। और अगर समहाउ कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ रही है तो PH कम होगी और इसको हम रेस्पिरेटरी Acidosis कहेंगे। और इसी तरह अगर पी कार्बन डाइऑक्साइड कम हो रही है तो PH बढ़ जाएगी, क्योंकि ये दोनों इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हैं। होप आप लोगों को समझ आई होगी। Thank you.